साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग Vision IAS कोचिंग संस्था के द्वारा जो न्यूज़ टुडे शीर्षक से डेली करंट अफेयर प्रोवाइड किया जाता है, उसको यहाँ पर हम लोग देखेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि केंद्रीय गृह मंत्री ने आतंकवाद रोधी एजेंसियों एटीएस की प्रभावशीलता बढ़ाने के तरीकों पर चर्चा की। देखिए, हाल ही में गृह मंत्री ने राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए द्वारा आयोजित आतंकवाद रोधी सम्मेलन को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि सभी एजेंसियों को ऐसा कठोर रुख अपनाना होगा कि नए आतंकवादी संगठन न बन सकें। जो सुझाव दिए गए इसमें, उन सुझावों की बात करें तो पहला है मॉडल आतंकवाद रोधी संरचना की। इसे सभी राज्यों के लिए एनआईए के तहत स्थापित किया जाना चाहिए। वर्तमान में केंद्र और राज्य स्तर पर अलग अलग एटीएस काम कर रही हैं। राज्य एटीएस में एकरूपता होनी चाहिए। केंद्रीय और राज्य एजेंसियों के बीच बेहतर समन्वय सुनिश्चित करने के लिए राज्य एटीएस में एक समान पदानुक्रम एवं मानक संचालन सब प्रक्रिया होनी चाहिए। तीसरा, डेटा का उपयोग। आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई को अधिक सफल बनाने के लिए सभी एटीएस को डेटाबेस का बहुआयामी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित उपयोग करना चाहिए। भारत में प्रमुख आतंकवाद रोधी एजेंसियों की बात करें तो केंद्र स्तर पर गृह मंत्रालय के अधीन निम्नलिखित एटीएस हैं, जैसे कि राष्ट्रीय जांच एजेंसी। यह आतंकवाद रोधी कानूनों को लागू करने वाली केंद्रीय एजेंसी है। इसका गठन मुंबई आतंकवादी हमले के बाद एनआईए अधिनियम 2008 के तहत किया गया था। इसके इसके कार्यक्षेत्र में संपूर्ण भारत आता है और यहाँ तक कि विदेशों में रहने वाले भारतीय भी इसके दायरे में आते हैं। दूसरा है भारतीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी। देखिए, इसे ब्लैक कैट्स के नाम से भी जाना जाता है। यह आतंकवाद रोधी गतिविधियों से निपटने के लिए एक विशेष बल है। राज्य सरकार के स्तर पर देखें तो यहाँ पर आतंकवाद रोधी दस्ता एटीएस, ये राज्य पुलिस के अधीन आतंकवाद रोधी विशेष इकाइयाँ होती हैं। दूसरा है स्पेशल टास्क फोर्स एसटीएफ। राज्यों द्वारा इनका गठन संगठित अपराध, आतंकवाद के वित्त पोषण आदि आदि से निपटने के लिए किया जाता है। इसके बारे में थोड़ा सा और देखें, आतंकवाद से निपटने के लिए जो भारत के प्रयास रहे हैं अभी तक, उसमें पहला है national intelligence grid, net grid कह सकते हैं। इसकी स्थापना आतंकवादियों, आर्थिक अपराधों और इसी तरह की अन्य गतिविधियों पर जानकारी को साझा करने के लिए एक सहज व सुरक्षित डेटाबेस के रूप में की गई है। वैश्विक स्तर पर बात करें तो भारत ने 1986 में 1986 में संयुक्त राष्ट्र में अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद पर व्यापक अभिसमय सीसीआईटी पर प्रारूप दस्तावेज प्रस्तुत किए थे। भारत संयुक्त राष्ट्र आतंकवाद रोधी कार्यालय यूएनओसीटी का सदस्य है। भारत वित्तीय कार्रवाई कार्यबल एफएटीएफ का सदस्य है। यह संगठन वैश्विक मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवाद के वित्त पोषण की निगरानी करने वाली संस्था है। आगे बात करते हैं, वीरांगना रानी दुर्गावती की पाँच सौवीं जयंती मनाई गई है। देखिए, रानी दुर्गावती का जन्म उत्तर प्रदेश के बांदा में महोबा के चंदेल राजवंश में हुआ था। उनका विवाह 1542 में गढ़ा कटंगा के गोड़ राजवंश के शासक दलपत शाह से हुआ था। रानी ने 1550 ईस्वी में दलपत शाह की मृत्यु के बाद 1542 में विवाह हुआ। आठ साल के बाद दलपत शाह की मृत्यु हो जाती है। मृत्यु के बाद अपने पुत्र वीर नारायण की संरक्षक के रूप में गोंड राजवंश की सत्ता संभाली थी। रानी दुर्गावती के योगदान की बात करें तो उन्होंने रानीताल, चेरीताल और आधारताल जैसे जलाशयों का निर्माण कराया था। उन्होंने अपनी राजधानी सिंगौरगढ़ से चौरागढ़ स्थानांतरित की थी। नई राजधानी सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला में स्थित थी। रानी दुर्गावती ने आचार्य विठलनाथ को गढ़ में पुष्टि मार्ग पंथ की एक पीठ स्थापित करने की अनुमति दी थी। तारीख फरिश्ता के अनुसार दुर्गावती ने मालवा के शासक बाज बहादुर को पराजित किया था। उनके शासनकाल के दौरान अकबर ने गोंड साम्राज्य पर आक्रमण किया था। इस आक्रमण का नेतृत्व आसफ खान ने किया था। दुर्गावती की कहानी अबुल फजल, जो अकबर के इतिहासकार रहे हैं और ब्रिटिश कर्नल स्लीमन की रचनाओं से प्राप्त होती है। चंदेल राजवंश के बारे में बात करें तो चंदेल मध्य भारत में शासन करने वाला एक राजपूत वंश, जेजाक भुक्ति वंश था। इस राजवंश की स्थापना 835 ईस्वी में नन्नुक ननुक ने की थी। चंदेल शासकों की राजधानी खजुराहो थी, हालाँकि बाद में इसे बदलकर महोबा कर दिया गया। चंदेल राजवंश का योगदान, के योगदान की बात करें तो चंदेल शासकों ने दसवीं शताब्दी के मध्य में खजुराहो के मंदिरों का निर्माण कराया था। उन्होंने बुंदेलखंड की समृद्ध विरासत के निर्माण में योगदान दिया था। साथ ही महोबा में सूर्य मंदिर और कलिंजर किले के अंदर कई मंदिरों का निर्माण करवाया था, जो सभी लोगों के लिए खुले थे। रानी दुर्गावती के सम्मान में प्रत्येक वर्ष प्रत्येक वर्ष 24 जून को बलिदान दिवस मनाया जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। और ध्यान रखिएगा कि महोबा में सूर्य मंदिर और कलिंजर किले का जो निर्माण है उसको चंदेल राजवंश के शासकों ने करवाया था। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बात करते हैं अमेरिका स्थित फ्रीडम, अमेरिका स्थित फ्रीडम हाउस ने freedom on the net 2023 the repressive power of artificial intelligence शीर्षक से अपनी रिपोर्ट प्रकाशित की है, जारी की है। इस रिपोर्ट के जो मुख्य बिंदु हैं वो क्या है? जनरेटिव एआई, जनरेटिव एआई जिस पे आपका चैटबॉट, चैट जीपीटी काम करता है। जनरेटिव एआई उपकरण ऑनलाइन दुष्प्रचार अभियानों को बढ़ावा देने का खतरा पैदा करते हैं। ये उपकरण स्वतः टेक्स्ट, ऑडियो और इमेज बना सकते हैं, जैसे कि चैट जीपीटी करता है। इस तरह के उपकरण तेजी से अधिक परिष्कृत, सुलभ और उपयोग में आसान हो गए हैं। ठीक है, तो देखिए कम से कम सैंतालीस सरकारों ने कवरेज अवधि के दौरान ऑनलाइन चर्चाओं को अपने पक्ष में करने के लिए कमेंटेटर्स कमेंटेटर्स का बेहतर तरीके से इस्तेमाल किया। यह संख्या जो है एक दशक पहले की संख्या से लगभग दोगुनी है। एआई ने, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने सरकारों को अपनी ऑनलाइन सेंसरशिप बढ़ाने और परिष्कृत करने में सक्षम बनाया है। कम से कम 21 देशों के कानूनी ढांचों ने प्रतिकूल राजनीतिक, सामाजिक और धार्मिक भाषणों को हटाने के लिए मशीन लर्निंग का उपयोग करने हेतु डिजिटल प्लेटफॉर्म को बाध्य या प्रोत्साहित किया है। इंटरनेट की स्वतंत्रता की सुरक्षा के लिए जो सिफारिशें की गई उनकी बात करें तो देखिए अतीत से प्राप्त अनुभवों के आधार पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को विनियमित करने के लिए एक रोडमैप विकसित करना चाहिए।
अब ये रोड मैप कैसा होगा इसको यहाँ पर बताया गया। देखिए इस रोड मैप में क्या होगा, कंटेंट मॉडरेशन सहित एआई डिजाइन परिनियो-, परिनियोजन और उपयोग पर पारदर्शिता को बढ़ावा देना चाहिए। स्वतंत्र ऑडिट और मानव-, मानवाधिकार प्रभाव आकलन करने की जरूरत है। एल्गोरिदम भेदभाव तथा अप्रभावी और असुरक्षित प्रणालियों से सुरक्षा प्रदान करना ये भी होना चाहिए। साथ ही प्रभावी लेबलिंग विकसित करना और डिटेक्शन सॉफ्टवेयर में निवेश करना चाहिए। डेटा संग्रहण और उपयोग को न्यूनतम करके डेटा गोपनीयता को मजबूत करना चाहिए। साथ ही वैश्विक नागरिक समाज के साथ सार्थक सहयोग करना और उसे संसाधन उपलब्ध करवाना, स्वतंत्र निरीक्षण करने के लिए न्यायपालिकाओं और प्राधिकरणों को सशक्त बनाना तथा सूचना की सत्यता, मानवाधिकारों और राजनीतिक संदर्भों के संबंध में आंतरिक विशेषज्ञों में निवेश करना, मानवीय निरीक्षण, व्याख्यात्मकता, अपील और निवारण के लिए प्रणालियाँ भी स्थापित करना, एआई निगरानी प्रणाली की अनुपातिकता, आवश्यकता और वैधता सुनिश्चित करना। ठीक है, तो ये कुछ जो हैं एक रोड मैप इस प्रकार से विकसित करना चाहिए। साथ ही एआई उपकरणों का उपयोग करने वाले राज्य और गैर राज्य दोनों अभिकर्ताओं के लिए मजबूत मानवाधिकार आधारित मानकों की स्थापना करनी चाहिए। गोपनीयता, स्वतंत्र अभिव्यक्ति आदि के समक्ष लंबे समय से चले आ रहे खतरों का समाधान करने की आवश्यकता है। साथ ही पारदर्शिता, डेटा गोपनीयता और प्लेटफॉर्म की जिम्मेदारी तय करने वाले कानूनों को मजबूत करने की आवश्यकता है। सरकारी निगरानी सरकारी निगरानी वैध, आवश्यक और अनुपातिक होनी चाहिए। आगे बात करते हैं आपदा रोधी अवसंरचना गठबंधन सीडीआरआई ने capturing the resilience dividend report जारी की है। इसके मुख्य बिंदु क्या हैं? जलवायु परिवर्तन के कारण अवसंरचना क्षेत्र को सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी के लगभग 14 प्रतिशत का वैश्विक औसत वार्षिक नुकसान हो सकता है जलवायु परिवर्तन के कारण। इसका आधे से अधिक बोझ निम्न और मध्यम आय वाले देशों पर पड़ने की आशंका है। भारत में केंद्र और राज्य सरकारें वर्तमान में शहरी अवसंरचना के 75 प्रतिशत से अधिक का वित्त पोषण करती हैं। इसमें निजी क्षेत्र की भागीदारी बहुत कम है। जोखिम आकलन का महत्व की बात करें यदि, इससे जलवायु लोचशीलता में निवेश करने के आर्थिक प्रभावों का विश्लेषण करने में मदद मिलेगी। साथ ही इससे प्रभावी रणनीतियां बनाने में भी मदद मिलेगी। वैश्विक अवसंरचना जोखिम मॉडल और लचीलापन सूचकांक जी I R I गिरी विकसित किया गया है। इसका उपयोग अधिकतर बड़े भूवैज्ञानिक और जलवायु संबंधी खतरों के कारण अवसंरचना पर संपत्तियों के समक्ष उत्पन्न जोखिमों का अनुमान लगाने के लिए किया जाएगा। साथ ही मजबूत अवसंरचना के निर्माण के लिए वित्त पोषण संबंधी चुनौतियां क्या हैं? तो इसमें क्या है, लचीलेपन के निर्माण के लिए अक्सर अधिक अग्रिम धन की जरूरत पड़ती है। साथ ही लचीलेपन को मापने का कोई आम सहमति वाला तरीका उपलब्ध नहीं है। आगे क्या कर सकते हैं, अवसंरचना के विकास में निजी निवेश को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। लचीली अवसंरचना के लिए मानक बनाए जाने चाहिए और प्रमाणन की व्यवस्था की जानी चाहिए। राष्ट्रीय और स्थानीय योजनाओं में प्रकृति आधारित अवसंरचना समाधानों को समेकित किया जाना चाहिए। भारत में प्रकृति आधारित अवसंरचना समाधानों एनबीएलएस को एकीकृत करने के लिए राज्य जलवायु परिवर्तन कार्य योजना S A P double C में की मदद ली जा सकती है। अब थोड़ा सा हम लोग सी डी आर आई अर्थात आपदा रोधी अवसंरचना गठबंधन के बारे में बात करें, इसका सचिवालय नई दिल्ली में है। इसकी उत्पत्ति भारत ने 2019 में, भारत ने 2019 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु कार्रवाई शिखर सम्मेलन में लॉन्च किया था। इसमें 31 देश सदस्य के रूप में और 8 संगठन सदस्य हैं। सी डी आर आई के बारे में बात करें तो यह एक बहुहितधारक वैश्विक साझेदारी है। इसमें मतलब ये भी याद रखिए, इसका इनिशिएटिव जो है भारत ने लिया था। इसमें राष्ट्रीय सरकारें, संयुक्त राष्ट्र एजेंसियां, बहुपक्षीय विकास बैंक और वित्त पोषण तंत्र, निजी क्षेत्र आदि शामिल हैं। उद्देश्य क्या है? सतत विकास सुनिश्चित करने के लिए नई और मौजूदा अवसंरचना प्रणालियों को जलवायु एवं आपदा संबंधी जोखिम को, जोखिमों को सहने लायक बनाना। आगे बात करते हैं हम लोग, आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय ने छह शहरी स्थानीय निकायों के लिए प्रायोगिक वार्षिक क्षमता निर्माण योजनाएँ शुरू की हैं। देखिए, ये जो प्रायोगिक वार्षिक क्षमता निर्माण योजनाएँ हैं, इनको ए सी बी पी को अहमदाबाद, भुवनेश्वर, मैसूर, राजकोट, नागपुर और पुणे, पुणे के जो अर्बन या शहरी स्थानीय निकाय हैं, इसके लिए लॉन्च किया गया है। अहमदाबाद, भुवनेश्वर, मैसूर, राजकोट, नागपुर और पुणे, मतलब छः शहरों में। ये जो ए सी बी है, ए सी बी पी प्रायोगिक वार्षिक क्षमता निर्माण योजनाएँ एक व्यापक दस्तावेज है। इसमें शहरी स्थानीय निकायों के अधिकारियों की क्षमता और दक्षता बढ़ाने के लिए आवश्यक सभी उपायों का विवरण दिया गया है। मिशन कर्मयोगी के तहत गठित क्षमता निर्माण आयोग का लक्ष्य जो है वो केंद्र, राज्य और स्थानीय निकायों में सरकारी अधिकारियों की क्षमता का निर्माण करना है। मंत्रालय ने शहरी स्थानीय निकायों, शहरी स्थानीय निकायों के लिए क्षमता निर्माण योजनाएँ तैयार करने हेतु एक व्यापक टूल किट भी लॉन्च किया है तथा शहरी स्थानीय निकायों में क्षमता निर्माण की आवश्यकता क्यों है ये भी देखें तो क्यों हो सकता है। पहला, शहरी प्रशासन, प्रशासन में बढ़ती जटिलताएं, नवाचारों के कारण ज्ञान और कौशल का तीव्र ह्रास, क्षमता निर्माण के लिए उपयुक्त संस्थागत ढांचे का अभाव, शहरी स्थानीय निकायों में विशेषज्ञता का अभाव इत्यादि कारण है जिसकी वजह से हमें शहरी स्थानीय निकायों में क्षमता निर्माण की आवश्यकता है। वर्ष 1942 के चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत शहरी स्थानीय निकायों को शासन के तीसरे स्तर के रूप में स्थापित किया गया था। हालांकि वे निम्नलिखित समस्याओं का सामना कर रहे हैं। कौन सी? पहला, राज्यों ने उन्हें सीमित स्वायत्तता प्रदान की। दूसरा, वित्त के लिए राज्यों पर अत्यधिक निर्भरता। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड ने शहरी स्थानीय निकायों से म्युनिसिपल बॉन्ड जारी करके धन जुटाने का आग्रह किया है। ये बॉन्ड्स निश्चित परिपक्वता अवधि वाले ऋण लिखत होते हैं। आवश्यक कार्यबल की कमी तथा पदाधिकारियों में जवाबदेही का अभाव भी एक चुनौती के रूप में इसके सामने है। आगे बात करते हैं, गृह मंत्रालय ने गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम, जिसे यूएपीए कहते हैं, यूएपीए उन्नीस सौ सड़सठ के तहत Jammu and Kashmir democratic democratic freedom party को गैर कानूनी संगठन घोषित किया। देखिए, यूएपीए उन्नीस सौ सड़सठ को व्यक्तियों और संगठनों की कुछ गैर कानूनी गतिविधियों को प्रभावी गतिविधियों की प्रभावी रोकथाम हेतु अधिनियमित किया गया था। साथ ही यह अधिनियम आतंकवादी गतिविधियों और उससे जुड़े मामलों से निपटने से भी संबंधित थी। यूएपीए 1967, इसमें कई संशोधन हो चुके हैं। मुख्य प्रावधान क्या है? इस अधिनियम के तहत किए गए अपराध संज्ञेय होते हैं, अर्थात बिना वारंट के भी गिरफ्तारी की जा सकती है। दंड, मृत्युदंड या आजीवन कारावास का प्रावधान किया गया है। इसके अतिरिक्त यदि ऐसे कृत्य के परिणामस्वरूप किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो जुर्माना भी जुर्माना भी लगाया जा सकता है। गैर कानूनी संगठन, देखिए किसी संगठन को गैर कानूनी घोषित करना, केंद्र सरकार विशेष आधारों को स्पष्ट करके किसी संगठन को गैर कानूनी घोषित कर सकती है। इसकी अधिसूचना जो है आधिकारिक गजट में जारी की जाती है। अधिकरण की अधिकार सीमा क्या है? देखिए किसी भी संगठन के गैर कानूनी घोषित होने के तीस दिनों के भीतर अधिसूचना अधिकरण को रेफर की जानी चाहिए, ठीक है। और अधिकरण में केवल एक सदस्य उच्च न्यायालय का न्यायाधीश होता है। केंद्र को प्रदत्त अन्य शक्तियां क्या हैं? किसी गैर कानूनी संगठन द्वारा उसके धन के उपयोग को रोक पर रोक लगाना, किसी गैर कानूनी संगम एसोसिएशन के उद्देश्य के लिए उपयोग किए जाने वाले स्थानों की स्थानों को अधिसूचित करना। आतंकवादी कृत्य क्या है? देखिए इसकी परिभाषा क्या है? इसमें भारत की एकता, अखंडता, सुरक्षा एवं संप्रभुता संप्रभुता को खतरे में डालना अथवा भारत में या किसी विदेश में आतंकवादी हमला करने के इरादे से किया गया कोई भी कृत्य शामिल है। आतंकवाद से प्राप्त आय को जब्त करना ऐसा जांच अधिकारी द्वारा नामित प्राधिकारी की पूर्व अनुमति से किया जा सकता है। देखिए अभी संयुक्त राष्ट्र ने आतंकवाद की कोई एक सुनिश्चित परिभाषा एक्सेप्ट नहीं की है, मतलब एडॉप्ट नहीं की है। कुछ अन्य सुर्खियों की बात करते हैं यहाँ पर। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं केबल टेलीविजन नेटवर्क विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे के बारे में। तो सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने केबल टेलीविजन नेटवर्क नियम उन्नीस सौ चौरानवे में संशोधनों को अधिसूचित किया है। यह संशोधन केबल टेलीविजन नेटवर्क विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे के उन प्रावधानों के कार्यान्वयन के लिए कार्यात्मक तंत्र प्रदान करते हैं जिनमें कुछ कृत्यों को गैर आपराधिक घोषित किया गया है। संशोधनों के उद्देश्य क्या है? वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे के केबल टेलीविजन नेटवर्क विनियमन अधिनियम को और अधिक व्यवसाय अनुकूल बनाना, निवेशकों का विश्वास बढ़ाना तथा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में वृद्धि करना। इस अधिनियम की धाराओं की फिर से समीक्षा की गई है। समीक्षा के बाद जन विश्वास प्रावधान संशोधन अधिनियम 2023 द्वारा कुछ प्रावधानों में वर्णित कृत्यों के लिए कठोर दंड को बदलकर जुर्माना आदि कर दिया गया है। कारावास से संबंधित प्रावधान की जगह मौद्रिक दंड और परामर्श या चेतावनी के रूप में कुछ अन्य गैर मौद्रिक सजा के प्रावधान किए गए हैं। मतलब कि इसकी कठोरता को क्या किया गया है, कम किया गया है। आगे बात करते हैं यूरोप में सुरक्षा और सहयोग संगठन O S C E Minsk समूह के बारे में। भारत ने नागोर्नो करा कराबाख क्षेत्र पर नागोर्नो कराबाख क्षेत्र पर अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच जारी संघर्ष के शांतिपूर्ण समाधान के लिए O S C E Minsk समूह के प्रयासों का समर्थन किया है। यूरोप में सुरक्षा और सहयोग संगठन जो है ये। तो देखिए नागोर्नो कराबाख क्षेत्र जो है वो अर्मेनिया अर्मेनिया और अजरबैजान का एक विवादित क्षेत्र है इनके मध्य में, इनकी सीमा पर, ठीक है। यहाँ पर आप मैप में देख सकते हैं, ये इधर अर्मेनिया है, इधर अजरबैजान है।
आगे चलते हैं। ये आप बड़े मैप पे देखें तो जो कैस्पियन सी है, कैस्पियन सी के अगल नज़दीक में ये दिखाई पड़ेगा आपको। ये आपके आते हैं एशिया में। यदि हम बात करते हैं ओ एस सी के बारे में, मिन्स्क समूह के बारे में, दुनिया का सबसे बड़ा क्षेत्रीय सुरक्षा संगठन है। इसमें 57 भागीदार देश शामिल हैं। इस समूह के बारे में बात करें तो इसे उन्नीस सौ चौरानवे में स्थापित किया गया था। इसकी सह अध्यक्षता फ्रांस, रूस और संयुक्त राज्य अमेरिका करते हैं। इसके स्थायी सदस्य में Belarus, Germany, Italy, Sweden, Finland, तुर्की, आर्मेनिया और अजरबैजान है। आगे बात करते हैं भारत संयुक्त अरब अमीरात समझौते के बारे में। तो निवेश पर यूएई भारत उच्च स्तरीय संयुक्त कार्यबल जेटीएफ की बैठक के दौरान हस्ताक्षरित समझौतों में निम्नलिखित शामिल शामिल हैं। क्या? पहला, उद्योग और उन्नत प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन, जिनमें सात मुख्य क्षेत्रों पर ध्यान दिया जाएगा। यूएई को यूएई की डोमेस्टिक कार्ड स्कीम डीसीएस विकसित करने के लिए अल एतिहाद पेमेंट्स और एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड के बीच समझौता। अगला है इसमें डोमेस्टिक कार्ड स्कीम के बारे में। तो देखिए, डोमेस्टिक कार्ड स्कीम जो है समाधान एनआईपीएल अर्थात इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड प्रदान करेगा। इसमें रुपे स्टैक तथा धोखाधड़ी निगरानी सेवाएँ और एनालिटिक्स जैसे मूल्यवर्धित सेवाएँ शामिल होंगी। जेटीएफ की बात करें तो अर्थात जो उच्च स्तरीय संयुक्त कार्यबल है का गठन 2013 में किया गया था। इसे भारत और यूएई के बीच व्यापार, निवेश व आर्थिक संबंधों को बढ़ावा देने के लिए गठित किया गया था। आगे बात करते हैं सेवा क्रय प्रबंधक सूचकांक के बारे में, परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स पीएमआई के बारे में। S and P global market intelligence के अनुसार सितंबर में सेवा पीएमआई तेरह साल के उच्चतम स्तर पर पहुँच गया था। सितंबर माह में सेवा क्षेत्र में वृद्धि के मुख्य कारण क्या थे? प्रभावी विपणन, अनुकूलन, अनुकूल मांग और नए व्यवसायों में सुधार। पीएमआई एक सर्वेक्षण आधारित संकेतक है। इसे इसे सेवा क्षेत्र की लगभग 400 कंपनियों की प्रतिक्रियाओं के आधार पर जारी किया जाता है और इसे एस एंड पी ग्लोबल जारी करता है। आगे बात करते हैं over the top over the top platform OTT platform. दूरसंचार विवाद निपटान और अपीली अधिकरण टीडी सैट ने माना है कि ओटीटी स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण ट्राई के अधिकार क्षेत्र में नहीं आते हैं। इस निर्णय के पीछे तर्क क्या है कि ओटीटी प्लेटफॉर्म को केंद्र सरकार से किसी अनुमति या लाइसेंस की आवश्यकता नहीं होती है। वे इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा अधिसूचित सूचना प्रौद्योगिकी नियमावली 2021 के तहत शासित होते हैं। टीडी सैट दूरसंचार विवाद विवाद निपटान और अपीली अधिकरण का गठन 2000 में ट्राई अधिनियम उन्नीस सौ सत्तानवे में संशोधन करके किया गया था। यह दूरसंचार क्षेत्र के सेवा प्रदाताओं और उपभोक्ताओं के हितों की सुरक्षा या रक्षा सुनिश्चित करने हेतु विवादों एवं अपीलों पर निर्णय देती है। आगे बात करते हैं प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के बारे में। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत सब्सिडी को मौजूदा दो रुपये दो सौ रुपये से बढ़ा करके तीन सौ रुपये कर दिया, मतलब अब इसके दाम तीन सौ रुपये घटा दिए गए हैं।
प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के बारे में बात करें तो इसको प्रारंभ कब किया गया? 2016 में प्रारंभ किया गया था और ये जो है पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के तहत आता है। इसका उद्देश्य ग्रामीण और वंचित परिवारों को खाना पकाने के लिए एलपीजी जैसा स्वच्छ ईंधन उपलब्ध कराना। उज्ज्वला 2.0 इसमें प्रवासी परिवारों को विशेष सुविधा देते हुए प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत 1.6 करोड़ एलपीजी कनेक्शन का अतिरिक्त आवंटन किया गया। हाल ही में वित्तीय वर्ष 2023-24 से 2025-26 तक पचहत्तर लाख नए एलपीजी कनेक्शन देने के लिए प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का विस्तार किया गया है। आगे बात करते हैं हम लोग प्रोटीन बाइंडर्स के बारे में। F double S A I ने स्पष्ट किया है कि डेयरी उत्पादों में प्रोटीन बाइंडर्स या किसी भी अन्य एडिटिव्स को मिलाने की अनुमति नहीं है। प्रोटीन बाइंडर जैविक अनुसंधान अभिकर्मक हैं। ये नए खाद्य उत्पादों की एक विशेष श्रृंखला के निर्माण के लिए एक विशेष लक्षित प्रोटीन से आबद्ध हो, जा, हो जाते हैं। प्रोटीन बाइंडिंग उत्पाद के प्रदर्शन को बढ़ा या घटा सकती है। प्रोटीन बाइंडिंग प्रोटीन बॉन्ड को पचाने की क्षमता को प्रभावित करती है। इस प्रकार यह दूध में पाए जाने वाले प्रोटीन की जैविक और पौष्टिक वैल्यू को प्रभावित कर सकती है। मिल्क प्रोटीन की बात करें तो यह आवश्यक एमिनो एसिड का एक अच्छा स्रोत होता है। मिल्क प्रोटीन आसानी से पच जाते हैं और कई पादप आधारित प्रोटीन्स के विपरीत इसमें कोई भी पोषण रोधी कारक नहीं होते हैं। आगे बात करते हैं साहित्य के नोबेल पुरस्कार के बारे में। तो वर्ष 2023 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार नॉर्वे के लेखक जॉन फाशे को दिया गया है। उन्हें उनके अभिनव नाटकों और गद्य रचनाओं के लिए पुरस्कार प्रदान किया गया जाएगा। उनके नाटकों और साहित्य ने उन लोगों को आवाज़ दी है जो अपनी बात कहने में सक्षम नहीं थे। उनकी कृतियों में सेप्टोलॉजी सीरीज ऑफ नॉवेल्स, एक अर्धजीवनी, Alice at the fire, melancholy और ए शाइनिंग शामिल है। साहित्य में नोबेल पुरस्कार स्वीडिश एकेडमी जो कि स्टॉकहोम में है, ये प्रदान करती है। सुर्खियों में रहे स्थल में पैंगोंग त्सो झील के बारे में बात करें तो पैंगोंग झील 4350 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह लेह लद्दाख की एक एंडोरहिक अर्थात भू आबद्ध झील है। यह दुनिया की सबसे ऊंचाई पर स्थित खारे पानी की झील है। ध्यान रखिएगा, दुनिया की सबसे ऊंचाई पर स्थित खारे पानी की झील है। यह पूर्वी लद्दाख और पश्चिमी तिब्बत में अवस्थित है। झील का एक तिहाई हिस्सा भारत में और शेष दो तिहाई हिस्सा जो है चीन में है। यह झील अपना रंग बदलने के लिए भी प्रसिद्ध है। अलग अलग समय पर यह झील नीली, हरी और लाल दिखाई देती है। यह सिंधु नदी बेसिन का हिस्सा नहीं है। पूर्व में पैंगोंग झील का निकास श्योक नदी तक था, लेकिन प्राकृतिक बांध बन जाने के कारण यह बंद हो गया। श्योक नदी जो है सिंधु की सहायक नदी है। इस प्रकार से इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।